मैं हाँ आधनिय राश्पती जी के अभिभाशन की चर्चा में भागिदार बनने के लिए उपस्तित हुआ हूँ और मैं आधनिय राश्पती जी के भाशन को मेरी तरफ से आधर पुर्वक धन्यवाद भी देता हूँ अभिनंदन भी करता हूँ अधेड़ सभापती जी यह पचतरवा गणतंत्र दिवस यह अपने आप में एक महत्वपुन मैल्स्टोन है और उस समय समिधान की यात्रा के इस महत्वपुन पड़ाओ पर राष्पती जी का भाषन उसका एक एतिहासिक महत्वप भी रहता है और उन्होंने अपने भाषन में भारत के आत्मयुस्वात की बात कहीं है भारत के उजबल भविष्ट के परती विश्वास को प्रगट किया है और भारत के कोटी कोटी जनों का जो सामर्थ है उस सामर्थ को बहुती कम शब्दों में लेकिन बहुती शांदार तरीके से देश के सामने सदन के माध्यम से प्रस्तुत किया है मैं राश्पती जी के इस प्रेरक उद्वोधन के लिए और राश्पत बिशा अंदर्देश के लिए और एक प्रकार से विक्षीद भारत के संकर्प को सामर्थ देने के लिए रदय से बहुत बहुत आभार व्यत चर्चा के दर्म्यान अनेक मान्य सदस्यों ने अपने विचार रखे हैं और चर्चा को सम्रुद्द करने का अपने अपने तरीके से प्रयास भी किया इस चर्चा को सम्रुद्द करने के प्रयास करने वाले सभी आधनिये साथ्यों का भी मेरे दय से हाभायर वेक्त करता हूँ अभिनान दन करता हूँ कुछ साथिवों के लिए आलोचना करना कड़ी बाते करना यह उनकी मजबूरी थी उनके प्रतिवी मैं संवेदनाय प्रकट करता हूँ मैं उस दिन तो कहनी पाया लेकिन मैं खड़ी जी का विशेष आभारी प्रकट करता हूँ बहुत ध्यान से सुनदा था खड़ी जी उस दिना है और ऐसा आनदा आजा है ऐसा आनदा आजा है ऐसा बहुत कम मिलता है लोगसभा में तो कभी भी मिल जाता है लेकिन आज कल वो दूसरी ड्यूटी पर है तो मनोरण जन कम मिलता है लेकिन लोगसभा में मनोरण जी जो कमी हमें ख़ल रही है उद दिन आपने पूरी पर दी और मुझे प्रसंता इस बाट की थी कि मने ख़लगे जी काफी लंबा और बड़ी इंतहान बजे से इस्तानती से भोल रहते समय भी काले है था तो मैं सोच रहा था अंचानी मिली कैसे इतना असारा बोलने कि आजानी मिली कैसे तो मैं सोच तो रहा था लेकिन बाद में मेरे ध्यान में आया कि दो स्पेशल कमांडर जो रहते नो उस दिन नहीं थे और आजकल नहीं रहते हुए और इसलिए भावद भरपूर फाइदा स्वतंतरता का आदनिया खर्गेजी ने उठाया और मुझे लगता है कि उस दिन खर्गेजी ने सिनेमा का एक गाना सुना होगा अईसा मोका फिर कहा मिले और खर्गेजी भी खर्गेजी भी एंपार नहीं है कमांडोज नहीं है तो चोके शके मारने भी मजा आ रहा था उनको लेकिन एक बात खुशी की रही है उन्होंने जो 400 सीट एंडिये के लिए आसिरवाद दिया और मैं अरवेटी के इन आसिरवाद को आपके आसिरवाद मेरे स्वराखों पर अब आपके आसिरवाद वापिक लेना तो लेच सकते हैं तो कि एक खपाटो तो आवगे हैं इस दूसे के आधनिया सभापती जी मेंने आधनिया सभापती जी मुझे मुझे पिछले वर्ष का वो प्रसंग बराबर याद है उस सदन में हम बैठते थे और देश के प्रधान मंत्री की आवाज को गला गौटने का बर्पूर प्यास किया गए हम बड़े धैरिय के साथ बड़ी नम्रता के साथ आपके एक एक शब्दों को सुनते रहे और आज भी आप न सुनने की तहारी के साथ आए हैं लेकिन मेरी आवाज को आप दमान ही सकते हैं देश की जंता ने इस आवाज को ताकत दी हुई है देश की जंता के आजिजवात से आवाज विकल रही है और इसलिए आपने पिछली बार मैं भी इस बार पूरी तायारी के साथ आया हूँ मैंने सोता हुदा कि उटपकर कि शायद आप जैसे वेक्तिस हजन में आये हैं तुम मर्यादाओं का पाहन करेंगे लेकिन देर पोने दो घंटे तक क्या जुल्म किया था आप लोगोंने मुझ पर और उसके बाद भी मैंने एक भी शब्दों की मर्यादा एक तोड़ी नहीं आदर्णिय सभापती जी मैंने भी एक प्राथना की है और प्राथना तो कर सकते हैं और मैं तो करता रहता हूँ पस्षिम मंगाव से आपको जो चैलेंज आई है और पस्षिम मंगाव से चैलेंज आई है कि कॉंगरेस चार सो चारीस पार नहीं कर पाएगा चारीस पार नहीं कर पाएगा प्रार्था करता हूँ कि आप चारीस पचा पाएगा आदरिये सभापती जी हमको बहुत सुनाया गया है और अपने सुना है लोक तंत्र में आपका कहने का अधिकार है और हमारी सुनने की जिम्मेवारी है और आज जो भी जो भी बाते हुई है उसको मुझे देश के सामने रखनी चाहिए और इसलिए मैं प्रयास करूँ गाएगा अधनिया सभापती जी यह जब सुनता हूँ उधर भी सुना इधर भी सुना मेरा विस्मास पक्ता हो गया है कि यह पार्टी सोच से भी आउट्डेटेटर हो गई है और जब सोच आउट्डेटर हो गई है तो उन्होंने अपना कामकाज भी आउट्सोर्स कर दिया देखते ही देखते इतना बड़ा दल इतने दसरकोंत पर तक देश पर राज करने वाला दल ऐसा पतन ऐसी गिरावट हमें खुशे नहीं हो रही है हमारी आपके प्रती हमारी आपके प्रती संबेदनाए हैं लेकिन डॉक्टर क्या करेगा जीत पेशन्ट कुद आगे क्या बोलू आदेने सभावती जी ये बात सही है कि आज बहुत बड़ी बड़ी बाते होती हैं सुनने की ताकत भी खो चुके हैं लेकिन मैं तो देश के सामने बात रखने लिए जरूर कहूंगा जिस कॉंग्रेस ने सत्ता के लारश में सरे आम लोग तंदर का गला गौण दिया था जिस कॉंग्रेस ने दरजन और बार लोग तांतरिक तरीके से चून कर कही सरकारों को रातों रात भंग कर दी थी बर्खात कर दिया जिस कॉंग्रेस ने देश की समिधान लोग तंदर की मर्यादा को जैल के सलाकों के पिछे बंद कर दिया था जिस कॉंग्रेस ने अख़बारों पर ताने लगाने तक की कोशिच की आवाज जो कॉंग्रेस देश को तोड़ दे के नेरेटिव घड़ता का नया शौक उनको पादा हुआ इतना तोड़ा कम नहीं है अब उत्तर द्वक्षिण को तोड़ दे के लिए बयान दिये जा रहे हैं और ये कॉंग्रेस हमें लोक्तंत्र और फैडलिजम उस पर प्रवेचन दे रही है आधनिय सभाबती जी जिस कॉंग्रेस ने जाट और पाषा के नाम पर देश को बांटने में कोई कसर नहीं छोली जिस कॉंग्रेस ने आतंगवाद और अलगावद को अपने हित में पनपने दिया जिस कॉंग्रेस ने नौर्टिस को हिंसा, अलगाव और पिछड़े पन में धखेल दिया जिस कॉंग्रेस के राजमें मकसलवाद के लिए देश के लिए एक बहुत बढ़ी चुनाती बनाकर कर छोड़ दिया जिस कॉंग्रेस ने देश की बहुत बड़ी जमीन दुश्मनों के हवाले कर दी, जिस कॉंग्रेस ने देश की सेनाओं का आगुनी करां होने से रोक दिया, वो आज हमें राष्ट्रिय सुरक्षा और आंत्रिक सुरक्षा के लिए भाशन दे रहें, जिस कॉंग्रेस ने आजाती के बात से ही कन्फूज रही, उनको उद्योग जरूरी है, कि खेती जरूरी है, उसी कन्फूजन में गुजारा किया, जो कॉंग्रेट ताई नहीं कर पाई कि नेशनलाइजेशन करना है कि प्राइजेशन करना है उलत्ती रही जो कॉंग्रेट दास वर्थ में बारा नमबर से ग्यारा नमबर पर आर्थिक बवस्ता ले आ पाई दस साल में बारा से ग्यारा नमबर और आप बारा से ग्यारा नमबर बहुत महनत नहीं पढ़ती है जैसे आगे बढ़ते हैं तो महनत और बढ़ती हैं हम दस साल में पांच नमबर पे लिए अधिकश कन्गरेश आ avaitन भी सबती जिस कंग्रेस ने OPC को पुरी तरय आरक्षन नहीं दिया, जिसने सामान्य वरक के गरीबों को कभी आरक्षन नहीं दिया, जिसने बाबा साब के बजाय, बाबा साब को भारत रतने देने योग्य नहीं माना अपने ही परिवार को भारत रतने देते रहे जिस कॉंग्रेस ने देश की गली सड़को चोक चोराय पर अपने ही परिवार के नाम के पाट जड़ दिये हैं वो हमें उपदेश दे रहे हैं वो वो हमें सामाजी नाय पार्ट पड़ा रहे हैं आधनिया सभावती जी जिस कॉंग्रेस के अपने नेता की कोई गारंटी नहीं है अपनी नीती की कोई गारंटी नहीं है वो मोदी की गारंटी पर सवाल उठा रहे हैं अधनिया सभावती जी आधनिया सभावती जी यहाँ एक शिकायत थी और उनको लगता है कि हम ऐसा क्यों कहते हैं हम ऐसा क्यों देख रहे हैं देश और दुनिया उनके दस साल के कायरकाल को ऐसे क्यों देखती थी देश क्यों नाराज हो गया इतना गुस्सा देश को क्यों आया अधनिया सभावती जी हमारे कहने से सब नहीं हुआ है खुद के कर्बों के फल और अब तो सामने रहते हैं वो कोई दूसरे जनम में नहीं होते हैं इसी जनम में अधनिया सभावती जी कुछ हमें किसी को बुरा में कहते हैं जब उनहीं को लोगा ने बहुत कुछ कहा हूँ तो मुझे क्या कहने की जरूता है मैं एक वक्तव या सदन के सामने रखना चाहतू हूँ मैं पहला कोट पढ़ रहा हूँ सदेश्य गण जानते हैं कि कोटेशन है सदेश्य गण जानते हैं कि हमारी ग्रोथ दीमी हो गई है और फिस्कल डेफिसिट बढ़ गया है मेंगाई दर बीते दो वर्सों से लगातार बढ़ रही है करंट एकाउंट डेफिसिट हमारी उमीदों से कहीं अतीक हो चुका है ये कोट मैंने पढ़ा ये किसी भाजपा के नेता का कोट नहीं है नहीं ये कोट मेरा है आदनिय सभापती जी यू पी ए सरकार के दस साल पर तत्कालिन प्रधान मंतरी आदनिय पी ए के रुप में रहे स्लिमान मनमोंसी जी ने कहा और फुद के कायरकाल में कहा ये हालत थी उन्होंने वर्णन किया था आदनिय सभापती की अब मैं दूसरा कोट पढ़ता हूँ मैं दूसरा कोट पढ़ता हूँ देश में व्यापक गुस्टा है पब्लिक आफिस के मिश्यूज को लेकर भारी गुस्टा है इंस्टिटूशन का मिश्यूज कैसे होता था ये उस समय ये भी मैंने नहीं कह रहा ये उस समय के प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री पदप़र डॉक्टर मन मोहनसी जी कह रहे थे उस समय वेस्टाचार को लेकर पूरा देश सडकों पर था गड़ी गड़ी में आंदोलन चल रहे थे अम एक तीस है कोट पड़ूँगा एक संसोधन की कुछ पंक्तिया है इसको भी आप सुनिए टैक्स कलेक्शन में ब्रधाचार होता है इसके लिए जी एस्टी लाना चाहिए राशन की योजना में लिकेज होती है जिससे देश का गरिब से गरिब सबसे अधिक पिड़ी था है इसको रोकने के लिए उपाय खोजने होंगे सरकारी ठेके जैसे दिये जा रहे है उस पर शक होता है ये भी तक कालीन प्रधान मंतरी आदर्णिय मनमोंसी जी ने कहा था और उसके पहले और एक प्रधान मंतरी उन्होंने ये कहा था कि दिल्ली से एक उर्पे जाता है पंदरा पैसा पहुंचता है सुधार बिमारी का पता था सुधार करने की तहारी नहीं थी और आज बातें तो बड़ी-बड़ी की जा रही है कॉंगरिस के दस साल का इतिहात देखिए फ्रेजाइल फायू एकोनामी में दुनिया में कहा जाता थी मैंने दुनिया कह थे फ्रेजाइल फायू पालिसी पारालिसिस ये तो उनकी पहचान बन गे थे और हमारे दस वर्ष टॉप फायू एकोनामी वाज़ हमारे बड़े और नेनाए खैसलों के लिए दस साल याद किये जाए आज देनिया सभापती जी हम उस कठीन दोर से बहुत महनत करके सोच समझ करके देश को संकटों से बाहर लाए है देश ऐसे ही आशिरवाब नहीं दे रहा है आज देनिया सभापती जी यहां सदन पे अंग्रेजों को याद किया गया प्लीज चुटिन नो प्लीज प्लीज आज देनिया सभापती जी इस सदन में अंग्रेजों को याद किया गया अब राजा महराजाओं को तो अंग्रेजों के साथ गहरा नाता रहा था उस समय तो अब मैं जड़ा पूछना चाहता हूँ कि कॉन इंस्पाइट था मैं तो ये तो नहीं पूछूंगा कि कॉंग्रेस पार्टी को जन्म किस ने दिया था ये तो मैं नहीं पूछना आजादी के बाद भी देश में गुलामी की मानसिक्ता को किस ने बढ़ावा दिया अगर आप अंग्रेजों से प्रभावित नहीं थे तो अंग्रेजों की बनाई दंड सहीता पिनल कोर्ड आपने क्यों नहीं बढ़ ली आजादीय सभावती जी अगर आप अंग्रेजों से प्रभावित नहीं थे तो अंग्रेजों के जमाने के सैंक्रो कानून क्यों चलते रहे आप अगर अंग्रेजों से प्रभावित नहीं थे तो लाल बत्ती कल्चर ये लाल बत्ती कल्चर इतने दसों को बाद भी क्यों चलता अगर आप अंग्रेजों से प्रभावित नहीं थे तो भारत का बजेट शाम को पांच बजे इसलिए आता था क्योंकि ब्रिटिश पार्लामेंट का सुबह शुरू होने का समय होता था ये ब्रिटिश की पार्लामेंट के समय के अनुकूल शाम पांच बजे बजेट की परमपरा क्यों चला ही रखी थी आपने कौन अंग्रेजों से इंस्पायर था अपर आप अंग्रेजों से प्रेजित नहीं थे तो हमारी सेनाओं के चिनों पर आज भी गुलामी के प्रतीक अब सब क्यों बने हुए थे हमेग के बाद एक हटा रहे हैं अगर आप अंग्रेजों से प्रेजित नहीं थे तो राजपत को करतव्यपत बनने के लिए मोजी का इंतजार को करना था अगर ये समाजपती जी अगर आप अंग्रेजों से प्रभावित नहीं थे तो अंडमार और निकोबार इन विप समुहों पर आज भी अंग्रेजी सब्ता की निशान क्यों लटके पड़े थे आज़र ये सभापती जी अगर आप अंग्रेजों से प्रभावित नहीं थे तो इस देश के सेला के जवान देश के लिए मन मिठते रहे लेकिन देश के जवानों के सम्मान में एक vore memorial तक आप बना रही पाए थे क्यों नहीं बनाया गर आप अंगरेजों से इंस्पाइर नहीं थे प्रभावित नहीं थे तो भारतिय भाशाओं को हीन भावना से क्यों देखा स्थानिय भाशा में पढ़ाई के प्रती आप लोगों की बेरुखी क्यों थी आदनिय सभापती जी अगर आप अंगले जों से प्रेवित नहीं थे तो भारत को मदरब डेमोकरसी बताने में आपको कौम रोकता था आपको कौम हैसुस नहीं हुआ कि दुनिया में आदनिय सभापती जी मैं सेक्ड़ उदहान दे सकता हूं कि आप किस प्रभाव में काम करते थे और देश को सुनते ये सारी बात याद आने वादी है आदनिय सभापती जी मैं एक और उदहान देना चाहता हूं कॉंग्रेस में नेरेटिव फिलाए और इस नेरेटिव का प्रड़ाम क्या हुआ कि भारत की संस्कृति और संस्कारों मानने वाले लोगों को बड़े हीन भाव से देखा जाने लगा धक्यानों से मानने लगा गया और इस प्रकार से एक हमारे अतीद के पती अन्याय करने की नौबत आई है अपनी माननेता को गाली देते हैं अपनी अच्छी परंपराओं को गाली देते हैं तो आप प्रोग्रेसिव है इस प्रकार के नेरेटिव घड़े जाने लगे देश में और उसका नेत्रु तो कहा होता था ये दुनिया भली बाते जानती है दूसरे देश से आयात करना उसको गर्वकार और भारत के कोई चीज है तो दूसरे दर्जे की है ये स्टेटस बना दिया गया था ये स्टेटस सिंबॉल भार चे आया मेरे देश के गरीबों के कल्यान का काम होता आज मंदिर भारत के बात उनके मुह से नहीं निकलती है आज मेके निरिया कोई बोलता है उनके पेट में चुहे दोड़ने लग जाते है आज़ने सभापती जी आज़ने सभापती जी देश ये सब देख चुका है और अब समझ भी चुका है और उसी का पर्याम आप भुगब भी रहें आज़ने सभापती जी राश्पती जी ने अपने अभिवाशन में विस्तार से सब चार सबसे बड़ी जातियों के विशे में हम सब को समझित किया था युवा नारी गरीब और हमारे अन्नदाता हम जानते हैं इनकी समस्याएं जादातर एक स्वाबान हैं उनके सपने भी एक समान हैं और उसके समाधान अगर करने हैं तो थोड़ा उन्निस बिस का फरक पड़ेगा लेकिन इन चारो वर्गों के समाधान के रास्ते भी एक ही हैं और इसलिए उन्हों ने बहुत ही उप्यूक्त रुक्त से राष्ट का बारदर्शन किया हैं कि इन चार स्तंभों को मजबूत करिए देश विक्सीद भारत के तरफ तेजग्रती से आगे बढ़ेगा अगर अगर हम एक इसवी सदी में हैं हम विक्सीद भारत के सपन को इसी सदी में 2047 तक स्विकार करना स्विद्ध करना चाहते हैं तो बीश्वी सदी की सोच नहीं चल तकती सवाइच बीश्वी सदी का स्वार्थी एजन्डा मैं और मेरा वाला जो खेल है न 21वी सदी में देश को समरुद नहीं विक्सीद भारत नहीं बना सकता है कॉंग्रेस इन दिनों काफी बाते हो रही ही जाती की फिर से एक बार क्यों जरूत पढ़ गी उनको मैं तो नहीं जानता हूँ लेकिन अगर उनको जरूत पढ़ी है तो पहले ज़रा अपने गरीबान में जहांके उनको पता चले का क्या किया है बलीत पिछडे और आदिवासे कॉंग्रिस जन्मजात उनकी सबसे बड़ी बिरोधी रही है और मैं तो कभी कभी सोचता हूँ अगर बाबा साम न होते न तो शायद कि A.C.S.T.R. को आरक्षन मिलता कि नहीं मिलता ये भी मेरे मन में सबाने उता आदने सबाबत देजी और मैं ये कह रहा हूँ इसके पीछे मेरे पास प्रमान इनकी सोच आप से नहीं उस समय से ऐसी है मेरे पास प्रमान और मैं प्रमान के सिवाए में यहाँ कहने के लिए नहीं आया और जब बाते तो फिर तायारी रखनी चाहिए उनको और मेरा परिच्छ तो हो चुका है दस साल हो गए एक बार और मैं हादरपुर्वक नहरुजी को इंदियों नों ज्यादा याद करता हूँ अब देखे एक बार नहरुजी ने चिठी लिखी थे और ये चिठी मुख्यम मंत्रियों को लिखी थे मैं उसका अनुवाद पढ़ रहा हूँ उन्होंने लिखा था ये देश के प्रधान मंत्री पंडित नहरुजी द्वारा उस समय के देश के मुख्यमंत्रियों को लिखी गई चिठी है अनुवाद पढ़ता हूँ मैं किसी भी आरक्षन को पसंद नहीं करता और खास कर नौक्री में आरक्षन तो कता ही नहीं मैं ऐसे किसी भी कदम के खिलाब हूँ जो अकुशल्ता को बढ़ावा दे जो दोयम दर्जे की तरफ ले जाए ये पंडित नहरू ने मुख्यमंत्रियों को लिखी हुई चिठी है और तब जाकर के मैं कहता हूँ ये जन्मजात इसके विरोधी है नहरू जी कहते थे नहरू जी कहते थे अगर सरकारी काम का स्थर गिर जाएगा और आज जो आँकरी गिनाते हैं न है कि इतने यहाँ है इतने यहाँ है उसका मूल यहाँ है क्योंकि उस समय उन्होंने रोग दिया था रिकूट्मेंटी मत करो अगर उच समय सरकार में भरती हुई होती और वो प्रमोशन करते करते आगे भरते आज यहाँ पर पहुते सरापती जी ये कोट पढ़ रहा हूँ आप वेरिफाइ कर सकते हैं मैं पंडित नहरू का कोट पढ़ रहा हूँ अगर्णिया सर्फापती दी आप तो जानते हैं नहरू जी ने जो कहा वो कॉंग्रेस के लिए हमेशा से पत्थर की लकीर होता है नहरू जी ने कहा मचला पत्थर की लकीर उनके लिए दिखावे के लिए आप कुछ भी कहें लेकिन आपकी सोच ऐसे कई उदाहरों से सिद्ध होती हैं मैं अंगिनत उदाहरां रिख से चाहा हूँ लेकिन मैं एक उदाहरां जरूर देना चाहता हूँ और वो उदाहरां जम्हू कश्मीर का देना चाहता हूँ कॉंग्रेस ने जम्हू कश्मीर के हC S T OBC को सात औदसकों तक उनके अधिकारों से बन्चीत रखा आर्टिकल 370 मैं हम कितनी जितेगे उच्की बाद अभी नहीं कर रहा हूँ आर्टिकल 370 को निरस्त किया तब जाकर के इतने दसकों के बाद S.T. O.B.C. को वो अधिकार मिले जो देश के लोगों को बरसों से मिले हुए तो इसको रोक के रखा था जम्मू कश्मीर में Forest Rights Act उनको प्राप्ट नहीं था जम्मू कश्मीर में Prevents of Atrocity Act नहीं था ये हमने 370 हटा कर ये अधिकार उनको दिये हमारे ऐसी समुझाय में भी सबसे पीछे पीड़ी कोई रहा तो हमारा वालमी की समाज रहा लेकिन हमारे वालमी की परिवारों को भी साथ साथ दसक के बाद भी जम्मू कश्मीर में रहे लोगों के सेवा करते रहे लेकिन डोमिसाइल का अधिकार नहीं दिया गया ये हैं और मैं आज देश को भी अवगत करना चाहता हूँ कि स्थानिय निकायों में लोकल सेल्फ गर्वर्मेंट में OBC के आरक्षन का विदेग भी कल छे परवरी को लोगसभा में भी पारी हूँ हादर ये सभापती जी SC, ST, OBC उनको बड़ी भागीदारी नेम में कॉंग्रेस और साथियों को हमेशा परेशानी रही है बाबा साथ के राजनीति को बाबा साथ के विचारों को खत्म करने के लिए कोई कसर उन्होंने छोड़ी नहीं है वक्तब अवलेबल है चुनाव में क्या क्या बोलागा है वो भी अवलेबल है इतको भारत रत्न भी देने की तयारी नहीं थी वो भी भाजपा के समर्फन से और सरकार बनी तब बाबा साब को खार देगा इतना ही नहीं सिताराम केशरी अती पिछडी जाती से कॉंग्रेस पार्टिया देखे है उठा करके फुटपात पर फैंक दिया गया वो भी सी वो वीडियो आवेलेबल है वो देश ने देखा सिताराम केशरी के साथ क्या हुआ और और अधनिय सभापती जी इनके एक मारदर्शक अमेरिका में बैठे सभापती जी इनके एक मारदर्शक अमेरिका में बैठे जो पिछले चुनाव में हुआ तो हुआ हुआ तो हुआ के लिए फेमस हो गए थे और कॉंगरेस ये इस परिवार के काफी करीबी है उन्होंने अभी अभी सम्मिधान निर्माता बाबा साब अमबेड करके उनके योगदान को छोटे करने का बरपूर प्यास शेव आदिये सभावती जी देश में पहली बाब एंडिये देख एक आदिवासी बेटी को राश्पति बनाने की प्रश्टाइब उनको उम्मिद्वार बनाया आपका हमसे वैचारिक विरोध हो वो एक बात है अगर हमसे वैचारिक विरोध होता आपने सामने केंडिडिट खड़ा किया होता मैं सबच सकता था लेकिन वैचारिक विरोध नहीं था क्यों क्यों कि हमारे यहां से गया हुआ व्यक्ति आपने उम्मिद्वार बनाया इसलिए वैचारिक विरोध नहीं था आपका विरोध एक आदिवासी बेटी के लिए और इसलिए आपने और ये जब सांगमा जी उनके दख भी एक किया है और आज तक सभापती जी राष्पती जी का अपनान करने की घटना एक कम नहीं है पहली बार इस देखने हुआ है उनके जिम्मेबार लोगों के मुझे ऐसी ऐसी भाते निकलिये सरम से माता जुग जाए राष्पती के लिए ऐसी भाष्चा बुली गई है मन में जो कसक पड़ी है न वो कहीं न कहीं इस प्रकार से निकलते रहती है एंडिये के अंदर हमने दस साल काम करने का मुझा में हमने पहले दलीत को और अब आदिवासी को हमने हमेशा हमारी प्रात्पिक्ता क्या है आदर निया सभावती दी है जब हम हमारी सरकार के परफॉम्मेंस के बात करता हूँ एंडिये की जो गरीब करने आद की नीतियों की बात करता हूँ थोड़ा साथ अगर उस समाज को ने करते जानते हो अखिर कौन समाज लाभार थी कौन लोग है यह जोगी जोपड़ी में किसको रहने के लिए जिन्द की गुजरनी पढ़ रहे है किस समाज के मुसीबतों से गुजरना पकटा है गवस्ताओं से बंचीत रहना पड़ा कौन समाज है हमने जीतना काम किया है यह एस्टी एस्टी आदिवा से इसी समाज के लिए कच्ची बस्तियों में रहने वाले लोगों को पक्ता घर मिला है तो मेरे इस समाज की दंखों को मिला है स्वच्चता के अभाव में हर वर्द बिमारी से जूजना पड़ता था उनको स्वच्च भारत अभ्यान का लाब देने का काम सभापती जी हमारी योजनाओं के तहत मिला है ताकि उसको अच्छी जिन्दगी जीदे कावसन मिला है इसी परिवारों के हमारी माताई बहने दुए से खाना पका पका करके अपनी स्वास्त के संकट को जेल रही थी हमने उद्गो उजवला गैज दिया वो इनी परिवारों मुप्तराशन हो मुप्तराशन हो इसके लाब भरत यही मेरे परिवार जो सभाज के इस वर के मेरे परिवार्जन है जिन के लिए हमारी सारी योजनाएं काम कर रही है आदर ये सभाब अदी जी यहाँ पर कुछ ऐसा नेरेटिव रखा गया कम से कम कथों को इस प्रकार से नकार रहा किसका भला होगा आप ऐसा करके अपनी क्रेडिबिलेटी भी खो रहे है अपनी प्रतिश्चा भी खो रहे है आदर ये सभाब अदी जी यहाँ सिक्षा के ब्रहमक आंकड़े रखे दे गुम्रा करने का कैसा प्रयास होता है पिछले दस वर्स में स्कूलों में जो स्कूलर्शिप दे जाती है और ड्रॉप आउट बहुत तेजी से कम हुआ अगर्ये सभाब अधी जी दस साल पहले एक सो बीस एक लब्वे मॉडल स्कूल थे आदर ये सभाब अधी जी आज 401 लब्वे मॉडल स्कूल थे आप इन चीजों को क्यों न कारते हैं क्यों ऐसा करते हैं मुझे समझ नहीं आता सभापती जी पहले एक Central Tribal University थी आज दो Central Tribal Universities है आदेनिय सभापती जी ये भी सचाई है कि लंबे अर्षे तक गड़ी पिछड़े आदेवा से बेटे बेटिया कॉलेजों का धरबाचा तक नहीं देख पाते से मैं तो मुझे आद है मैं गुजरात में जब शेम बना तो मेरे लिए चोकाने वाला एनालीसिस मेरे सामने है गुजरात में उमर गाउसे अंबाजी पुरा बेल्ट आदिवासी बहुल स्थेतरा है हमारे दिग्वेजीजे के एक दामाद भी उसी इलाके में है उस पूरे इलाके में साइंस ट्रिम की एक भी स्कूल नहीं थी मैं जब वहां गया अब उस इलाके में मेरे आदिवासी बच्चों के लिए साइंस ट्रिम की स्कूल नहीं होगी तो एंजीनेरिंग डॉक्टरी का तो सवाली का उड़ता है किसी मिनिमम चीजे और यहाँ पर क्या भाशन दे रहे आदे इंडिया सभापती जी और मैं बताना चाहता हूँ सदन को गर्म होगा संतोज आप उस सदन में बैटे हैं वहाँ एक ऐसी सरकार आपके साथ बात करें एक ऐसी सरकार नेतुतों कर रही है जहां कितना बड़ा परिवरत ना है अब उस समाज का विश्वास बढ़ाई हैं उनका हसला बुलंद कीजिए वो देश की मुखे धाना में तेजी सा आगे बड़े उसके लिए हम प्रयास करें सामोहिक प्रयास करें आप देखिए आदिवासी और हमारे स्सी समाज की विद्यार्थियों का नामांकन मैं कुछ आकड़े रखना चाहता हूँ उच्च सिख्षा में स्सी विद्यार्थियों का नामांकन 44% बड़ा है उच्च सिख्षा में स्सी विद्यार्थियों का नामांकन 65% बड़ा है आयर एजूकेशन में OBC समाज के विद्यार्थियों का नामांकन मैं 45% बढ़ो थी और जब मेरे गरीब दलीद पिछड़े आदिवासी बंचीत उन परिवार के बच्चे हायर एजुकेशन में जाएंगे डॉक्टर बनेंगे, इंजीनियर बनेंगे उस समाज के अंदर एक नया वातामन पैदा होगा और उस दिशा में हमारी कोशी यहीं एक मुल्भूत समस्चाओं का समाधान करने के लिए थोड़ा समय लगे लेकिन मुझमुत ही थे काम करे और इसलिए हमने एजुकेशन पर इस पकार से बल दे के काम किया है क्रिपा करके जानकारियों का अभाव है तो कहिए हम जानकारिया दे देंगा लेकिन ऐसे निरेटिव मत बनाईए ताकि आपकी प्रतिश्चा भी कम हो आपके शब्द की दागत खतम हो जाए आपके दया आ जाती है कभी तुभी अधरिये सभावती जी सबका साथ सबका विकास यह नारा नहीं है यह मोदी की गारंटी है और जिए इतने सारे काम करते हैं मनुझे किसे ने कभीता लिख करके भेजी थी कभीता अबड़ी लंबी है तुक उसमें एक वाक्य है मोदी की गारंटी का दौर है मोदी की गारंटी का दौर है नए भारत की भोर नए भारत की भोर आउट अब वारंटी चल रही दुकाने आउट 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 वारंटी चल रही दुकाने खोजे अपनी ठोर अधर्णिय सभापती जी किस प्रकार से देश में निराशा फ्हलाने का प्रयास मैं ये तो समझता हूँ जो लोग इतनी निराशा की गर्त में डूप चुके है वैसे निराशा फ्हलाने का उटका सामर्थ भी बचा नहीं है वो भी सामर्थे नहीं बचा आँसा का तो संचार करी नहीं सकते जो खुदुन्या रशा निराशा के डूपे उनसे आँशा है लेकिन देश में हर जग जहां बैटर वारं निराशा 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 फ्यलाने का जो खेल चल रहा है और सच्चाई को नकार करके हो रहा है उन न खुद का भणा कर पाएंगे न देश का भणा कर पाएंगे आदर इस हभापती जी हर बार एक ही गानक आया जाता है समाज के वर्गों को भढ़काने के लिए बिना हकी कतों को ऐसे बाके बोल दिये जाते हैं मैं जरा देश के सामने कुछ हक्के कते बोलना चाता हूं और मुझी विश्वान से मिडिया इस ऐसे विश्यों पर जरा डिबेट कर ले ताकि पताता है आदर इस हभापती जी हर बार एक ही गानक आया जाता है समाज के कुछ वर्गो को भड़काने के लिए बिना हकीकतों को ऐसे बाके बोल दिये जाते हैं मैं जरा देश के सामने कुछ हक्के कते बोलना चाता हूं और मुझी विश्वान से मिडिया इस ऐसे विश्यों पर जरा डिबेट कर ले ताकि पताता है आदर इस हभापती जी यहाँ पर सरकारी कंप भुणियों को लेकर हम पर भाती भाती के आरोप लगे क्या क्या आरोप लगा है जा रहा है कि सीर पैर माथा कुछ नहीं बदद लगाते चलो अब देखिये कैं देश को याद है मारूती के शेर kingdom क्या खेल चल रहा था वो जमाने में हेंडलाइन बना करती थी मारूती शेर का क्या चल रहा दो उसकी गहराय में नहीं जाना चाहता हुआनों को वहां तक पाणी पहुंचेगा झायद यह थी आए पर करण लग जाए जा आधनिये सभापती जी देश को जानना जरूरी है आधनिये सभापती जी मैं तो आजाज भारत में पादा हुआ मेरे विचार भी आजाज है और मेरे सपने भी आजाज है तो गुलावी की मांसिक्ता को जीने वाले है उसके पाद और कोई चीज़े नहीं है वही पुराने कागर लेकर लेकर के दूनते रहते आधनिये सभापता जीए कॉंग्रेस ने कहा कि हमने पी एस्यू बेज दिये पी एस्यू डुबो दिये बाती बाती की बाते हैं या तुने और बरिश्टे लोगों के मुझसे सुन रहा था याद कीजिए बी एस एनल एम टी एनल को बरबाद करने माले कौन थे वो कौन सा कालखंट था जब बी एस एनल एम टी एनल बरबाद हो चुके जरह याद कीजिए हेल उसकी दुर्दसा क्या करके रखी दी बरबादी और जाकर के गेट पर भाशन देकर के जो हजार उन्नीस का चुनाव लगने का इजेंडा तय होता था हेल के नाम पर जिन्होंने हेल को तबाद कर दिया था वो हेल के गेट पर जाकर के भाशन जाड रहे थे खादर इंडिया सभावत दीजी एर इंडिया को किस ने तबाद कर दिया किस ने बरबाद कर दिया यहालत कौन लाया था कांगरेस पार्टी और यूपी ए ये दाज साल की उनकी बरबादी से मुझ नहीं मोड़ सकते देश बली भांती जानता है और अब मैं हमारे कारकाल के तुरा सफलता की बात बतारा चाहता हूँ आधनिय सभापती जी आज जिस BSNL को आपने तभा करके छोड़ा था ना वो BSNL आज मेडिन इंडिया 4G, 5G उस तरफ आगे बढ़ रहा है और दुनिया का ध्यान आकर्षित कर रहा है आधनिय सभापती जी एचेल के लिए इतने भम फलाए आज रेकॉर्ड मैनुफेक्टरिंग एचेल के लिए रेकॉर्ड रेवेन्यू जनरेट कर रहा है एचेल जिसको लेकर के इतने जो होलने चलाए और करणाटका में एशिया की सबसे बड़ी हेलिकप्टर बनाने वाली कम्पनी एचेल कर रहा है कहां छोड़ा था कहां जाके लगाए हमने पहुचाया आदेरिया सभाबती जी एक कमांडों यहां नहीं है एलाइसी को लेकर भी पतानिक कैसे कर दे बड़ी विद्वत्ता पुन बयान देते थे लाइसी का ऐसा हो गया लाइसी का बैसा हो गया लाइसी का यूँ हो गया जितनी गलत बाते लाइसी को ले बोलनी चाहिए बोली और तरीका यही है किसी को बरबात करने अफ़ा फ़लाओ जूट फ़लाओ प्रम फ़लाओ और और टैंडी भई यह है गाउं में किसी का बड़ा बंगलो हो लेने का मन करता हो लेकिन हाथ न लगता हो तो फ्रह हवा पहलाओ देता यह भूतिय बंगला यहां जो जाता है ऐसी हवा पहलाओ जयते को लेता नहीं फिर फ़लिप पंगले थे का चलाया ऐ है आधनिय सभाबती जी मैं सीना तान करके सुनाना चाहता हूँ आखें उची करके सुनाना चाहता हूँ आज आज एल आई सी के शेर्ट रिकॉर्ड्स तरपर्टेड हो रहते हूँ आधनिय सभाबती जी अब पचार किया जा रहा है पिएश्यू बंदो गए पिएश्यू बंदो गए अब उनको तो याद भी नहीं होगा क्या है बत कि जिन्हें पकड़ा दिया बोलो बोलो 2014 में देश में 234 पिएश उस्ते 234 उनके उपिए के दस साल के काल खने है अब 14 में जब उन्होंने छोड़ा 242,34 आज 254 है 234 थे है अज 254 है अब भाई कोई कौन सा एरिथमेटिक वो जानते हैं बेचे दिये अब बेचे के बाद 252 हो दे हैं क्या क्या कर रहे हो आप लोग आदनिय सभापती जी आज अधिकतर PSU record return दे रहे हैं और इन्वेस्टर्स का भरोसा PSU की तरफ बढ़ रहा है चो छोटा से अभी share बाजार जानते हैं इनको समझ आता है नहीं समझता है तो किसुको पूछो आप सभापती जी देखिए BAC PSU index में बीते एक वर्ष के दोरान लगभग दो गुनी उचार हुई है आदे लिए सभापती जी दस साल पहले हैने 2014 चार से चावदा के बीच की बात कर था PSU का net profit करिब करिब सवा लाग करोड था और इस दस वर्ष में PSU का net profit थाई लाग करोड है दस वर्ष में हमारे दस वर्ष में PSU की net worth 9.5 लाग करोड से बढ़ करके 17 लाग करोड हो गई है आदर ये सभापती जी इनका हाथ जहां भी लगता है न उसका डूबना काय हो जाता है और उसी यही दसा करके उन्होंने छोड़ी थी हम मेहनत करके इतनी बाहर लाए इतनी प्रतिश्णा बढ़ी है आपको खुसी होनी चाहिए ब्रह्म मत फ़लाए बाजार में हरा हवा ऐसे न फ़लाए कि देश के सामाने निवेशक के मन को उल्जन में आ जाए ऐसा काम आप नहीं कर सकते आदर ये सभापती जी इन लोगों की मर्यादा इतनी हैं अब इनों ने अपने उवराज को जुराज को एक स्टार्ट अप बना करके दिया है अब वो नों स्टार्ट अब वो नों स्टार्ट अब न तो लीट हो रहा है ड़े वो लॉच्च हो रहा है आदर नी जभापती जी आप पिछली बार भी इतनी साथी सो रहो तो रहो कित्रा बजाया था आदर नी राश्पती जी आदर नी जभापती जी बदाई हो बदाई हो बदाई हो सबको बदाई हो आदर नी जभापती जी मेरा सोभा गे रहा कि मुझे लंबे समय तक एक राज्य के मुख्मंती के नाते देश की और जंता के सेवा करने का आउसर मिला और इसलिए मैं रीजिनल एस्पिरेशन को बहुत भली भाते सराजता है कि मैं उस प्रोसेस से निकलाओ जैसे हमारे यहां देख भी जेजी उनको भली भाते सहथ समझ आता है भी एक राज्य के लिए क्या होता है हम लोग उसी दुनिया के निकल करके आए है तो हमें अनुबव है पता है सरद्राव जी को है तो ऐसे कुछ लोग है यहां जिनको इस सारी चीजों का पता है देवगणा साब है तो इन लोगों के इन सारी चीजों का पता है तो हम इसका महात्मा ही समझते हैं कोई किताबं में नहीं पढ़ना पढ़ता है मनुहो करकर क्या आए है और ये भी सत्याई के साथ है दज साथ यूपी ए की पूरी शक्ति गुजरात को क्या कुछ न करने में लगी हुई थी अब कलपना नहीं कर सकते हैं लेकिन मैं आसु नहीं बहाता मैं रोना है रो कर रोने की मेरी आदर देजी लेकिन तब भी उतने संकटों के बावजुद भी उतने जुल्म के बाद भी हर प्रकार की मुसिबतों को जेलते हुए भी मेरी तो मुसिबत ऐसी थी जिए किसी मिनिस्टर से मिरी अपेंटमेंट नहीं मिलती थी वो कहते थे आप जानते हो मेरी तो दोस्ती है मैं फोन पर बात कर लूँगा लेकिन कहीं फोटो पोटो निकल गए यह डर रहता यहां मंत्रियों कर डर जासा था अब खेर उनकी मुसीबते में समझ सकता हूँ मेरी आएक बार बहुत प्राकृतिक आपड़ाई मैंने उसे में प्रदान मंत्रियों की बड़ा रिक्वेस्ट किया कि आप आजिये एक बाद जरा देख लीजिये उनका कारकम बना फिर था एक एडवाईजिर कमिटी बनी थे नहीं चाहिए वहाँ ते हुकम आया तो कोई हेलिकोप्टर से हवाई निरिक्षन करें वो तो मैं समझ सकता हूँ साब वो कारकम बदल करके साउट में किस राजी में गए तो मुझे आद नहीं रहा चाए और बोले हम हम हवाई यहां से उपर से देख लेंगे हम गुजरात में नहीं आएंगे मैं सूरत पहुँचा हुआ था वो आने वाले थे मैं जानता हुआ आखिर में क्या हुआ होगा तो आप कल्पना कर सकते साब प्राकुतिक आपदाबें भी मैंने ऐसी मुसीबतों कुछ जेला है लेकिन उसके बावजुद्ध उस समय भी मेरा मंतर था आज भी मेरा मंतर है कि देश के विकास के लिए राज्य का विकास भारत के विकास के लिए गुजरात करें और हम सब को इसी रास्ते पर चलना चाहिए हम राज्यों का विकास से ही रास्त्र का विकास कर पाएंगे इस पे कोई कोई विवाद नहीं हो सकता है कोई विवाद नहीं हो सकता है और मैं आपको विश्वाद देता हूँ सभापती जी राज जगर एक कदम चलता है तो दो कदम चलने की ठाक्रट देने के बंद हैं। कोप internvative federalisem क्या होता है? और मैंने को हमेशा कहा हूँ. competitive cooperative federalism, आख देश को जरुर रता है competitive cooperative federalism, हमारे राज्यों के बीच में तंदुरस परदा हो. ताकि हम तेजी से देश में आगे बढ़ें. एक सकाना प्रक सोच के साथ हमको चलने की ज़रूत है और मैं ये राज्य में था तब इसी विचारों को ले करके काम करता था इसलिए चुपचाप सहता भी था फादर निये सभावती जी कोवीड एक उधारन है इतना बड़ा संकट आया दुनिया का ऐसे संकर के समय राज्य के मुख्यों मंत्रियों के साथ बीस बैठे के की उसकालखन में एक एक बात का विचार को बसकर के साथे करके और सभी राज्यों का सहयोग एक टीम बिन करके केंदर और राज्य ने काम किया दुनिया जिस मुसिबत को जेल नहीं पाई हम सबने मिल करके किसी एक को क्रेडिट मैं कभी नहीं दूँगा सबने मिल करके इस देश को बैठाने के लिए जो हो सब्राइब नाच्यों को भी उसकी क्रेडिट लेने का पुर्णा अधिकार इस सोच में हमने काम किया अधनी सभापते जी जी ट्वेंटी का आयोजन है हम दिल्ली में कर सकते हैं हम दिल्ली में बड़े बड़े नेताओं के बीच रहे करके सब कुछ क्या में कर पहले हुआ ही है हमने ऐसा नहीं किया हमने जी ट्वेंटी का पुरा यश राज्यों को दिल्ली में एक मिटिट जी तो सो एक एक राज्य को एक्सपोजर मिले दुनिया में ये गल्ती से नहीं हुआ योजना के तरीके से हुआ है मेरे लिए किसका किसकी सरकार है इसके आधारपन पर देश नहीं चलाता हूं हम सब मिलकर के देश आगे बढ़ाना चाहते है इस भूमिका से काम किया है विदेश की महमान आते थे तो मेरे आने के बाद आ रहे हैं तो फोड़ा है पहले भी आते थे आज विदेश महमान आते हैं तो मेरा आगरा रहता है कि आपको एक दिन किसी राज्य में जाना चाहिए मैं उनको लेती कि जाता हूं राज्यों में काकी उनको पता चले कि मेरा देश शानद दिल्ली नहीं है मेरा देश चिन्नई में भी है मेरा देश बैंगलोरू में भी है मेरा देश हाइदरबाद में भी है मेरा देश पूरी में भी है भुम्लेश पर में भी है मेरा देश कलकता में भी है पूरे दुनिया को मेरे देश के हर कौने का इस पोजर मिले इसके लिए हम कोशिश करते हैं वहाँ कि सरकार का सहयोग इसके तराजू पर नहीं तोलते हैं एक एक इमानदारी से इस देश के भविश्य के लिए पुरे विश्व मेरे भारत को जाने इसके लिए हम प्रयास करते है और मैं अभी भी अभी जन्वरी को इतना बड़ा काम रहते हैं सब को मानू मैं उसके बाद भी मैं 25 तारीकों फ्रास के राजप्रतिकों राज़्स्तान की गलियों में गुआ रहा था दुनिया को पता चले कि मेरा राज़्स्तान ऐसा आदर निया सभावती जी हमने एक बहुत बड़ा कारकम लिया जिसकी विश्व में मोडियल के रुप में चर्था हो रही एस्पिरेशनल डिस्टिक एस्पिरेशनल डिस्टिक की जो सफलता है न उस पर 80% बहुनी का मेरे राज़्यों के सहयोग की है राज़्यों ने जो सहयोग किया उन्होंने एस्पिरेशनल डिस्टिक की मेरी फावना को समझा आज उस एश्परिश्टिक को आगे बढ़ाने के लिए 80% ताकत राज्यों से मिल रही है डिस्टिक लिवल के अपसरों से मिल रही है और जो राज्य, वो राज्य की आउसत में भी आखरी पायदान पे खड़े थे वो आज नेशनल एवरेज के साथ कॉंपटिशन करने लगे यह दिश्टिक अभी पीशेडी दिश्टिक माने जाते थे यह सबकर सयोक्सर हो रहा है और इसलिए हमारे कारिकमों की रचना ही सबको साथ लेकर के चलने की है और मिल करके देश के भविश्टिक को बनाने की है अज देश का हर कोना हर परिवा विकास के फल प्राप्त करे है यह हम सप्पा दाइक वह है और हम उसी जिसा में जाना चाहते है हम हर राज को उसका पूरा हग भी देना चाहते है लिकिन मैं आज एक एहम बुद्धे पर मेरी पीड़ा व्यक्त करना चाहूँगा आदरेने सभापती जी एक राष्ट हमारे लिए सिर्फ जमीन का टुकड़ा नहीं है हम सब के लिए एक काई ऐसी है जो प्रेणा देने वाली काई है जैसे शरीर होता है शरीर में जैसे अंगांगी भाव होता है अगर पैर में काटा लगे तो पैर ये नहीं कहता है हाथ कभी नहीं सोता है कि मुझे क्या पैर को काटा लगा है पैर पैर का काम करेगा पल बढ़ में हाथ पैर के पांग पहुंच जाता है काटा निकालता काटा पैर को लगता है आँखे नहीं कहती है का आँशू मैं का भाओ आँशू आँख से निकलते हैं हिंदुस्तान के किसी भी कौने में दर्द हो तो कीड़ा सब को होनी चाहिए अगर देश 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 का एक कौना अगर शरीर का एक अंग अगर काम नहीं करता है तो पुरा शरीर अपंग माना जाता है शरीर जिस प्रकार जेश अगर देश का भी कौना देश का कोई छेत्र कि काँसे मंचीत रह जाएगा तो देश विठ्षित नहीं हो सकता है और इसलिए हमें भारत को एक अंगांगी भाव से देखना होना चाहिए उसको टुकड़ा में नहीं देखना चाहिए जिस प्रकार जी इंदर भाषा है बोली जा रही है देश को तोड़ने के लिए राजितिक स्वात के लिए नए नरेटिव गड़े जा रहे है एक पुरी सरकार मादान में उतर रहे हैं बाषा गड़ रही है इससे बड़ा देश का दुर्भाग के क्या हो सकता है आप मुझे बताइए जारखन का कोई आदिवासी बच्चा अगर ओलम्पीर के खेल के अंदर जाकर के मिड़ल ने का आएगा तो क्या हम ये सोचते हैं कि तो जारखन का बच्चा है तुरा देश कहता है हमारा देश जब एक जारखन का बच्चा में पुतिवा देखते हैं और देश हजारो करोड रुपया हजारो लाख रुपया खर्च करके उसको अच्छे कोचिंग के लिए दुनिया के किसी देश में बेचता है तो हम ये सोचेंगे कि खर्टा जार्कन के लिए हो रहा है कई देश के लिए नहीं हो रहा है हम क्या कहने लगे हैं क्या पाचा बोलने लगे इस देश का गवरो हमारे यहाँ वैक्सिन देश के करोनों लोगों को वैक्सिन का हम यह कहेंगे वैक्सिन तो उस कोने में बनी थी इसले हक उनका है देश को नहीं मिल सकती कैसा सोच सकते हैं क्या वैक्सिन उस शहर में बनी थी इसलिए देश के और भागों को इसका लाब नहीं भी लेगा ये सोचेंगे क्या क्या सोच बनेंगे ये और ये गराश्टी ये दल के अंदर से इसे विचांग रहे ये बहुत बहुत दुखत की बाद है मैं पूछना चाहता हूँ आदर्णिय स्मापती जी क्या अगर हिमाना एकल कहना सुरू कर दें हिमाना एकल बोलना सुरू कर दें कि नदिया मेरे हाँ से बहती है मैं तुब पानी नहीं देने हुँगा पानी का अधिकार मेरा है देश का क्या होगा देश कहा जागर के रुकागा अगर जिन राज्यों में कोईला है वो कह दे कोईला नहीं मिलेगा यह हमारी संपती है जाओ तुम अंदेरे में गुजारा करो देश कैसे चलेगा आदर्णिया सभावती जी आक्सिजन कोविड के समय अगर उस समय पूरत के लोग कह करके बैठ जाते है अक्सिजन कब लहीं दे सकते है हमारे लोगों के जिरूस है देश को कुछ नहीं मिलेगा क्या होता देश का उन्होंने संकर जेल करके भी देश को आक्सिजन पहुचाया देश के अंदर ये भाव को तोड़ने का क्या प्रयास हो रहाएं क्या इस प्रकास है देश को हमारा त्रेक हा만 मरी इस परशा में वोला जा, रहा है ये देश के देश के भुश्य के लिए हाँ वा Strong देश को तोड़ने के लिए नही नाए नरिटिक कुज़ाँ बंत कर दिजिए पिछलिए दस वर्ष, नीति और निर्माण के, आधनिय सभापती जी, आधनिय सभापती जी, नेति और निर्माण, ये नए भावत की नई धिशादिक, जो दिशाँ हमने पकड़ी है, जो निर्माण कारिय हमने लिए है, बीत एक दसक में हमारा पूरा फोकस, बेसिक स्विधाय जुरूर मिले, उस पर हमारा ध्यान केंदित रहा है, आधनिय सभापती जी, हर परिवार का जीमन स्तर उपर उठे, उसकी जीवन में, इज अब बढ़े, अब समय के मांग है, उसकी क्वालिटी ओफ लाइट में हम कैसे सुधार लाए, हम आने वाले दिनों में, हमारी पूरी शक्ति पुरा सामरत है, इज अब लिविंग से एक कदा आगे बढ़ करके, क्वालिटी ओफ लाइट की तरफ हम बढ़ाना चाहते हैं, हम उस पूरा प्यास को नई उच्छाई और ससक्ता वाना लिख लिए, हम अने एक वित्कार को कहुँचाने के पूरा प्यास कर लिए, और इसलिए हमने सामाजी ग्ण्याय का जो मोधी कवच दिया हैं, उस मोधी कवच को और मजिवित पने हैं, और ताकत देने वाले हैं, आज़ जब हम कहते हैं, कि पचीश करोड लोग गरीबी से बहार आएं, तो ऐसा कुतर के दिया जाता है, कि पचीश करोड बहार आएं, तो फिर अच्छी करोड को खाना अनाच को देते हों, हादर ये साभापती जी, हम जानते हैं, कोई बीमार व्यक्ति हॉस्पिटल से बहार आ जाएं ना, तो भी डॉक्टर कहता है कि कुछ दिन इसको ऐसे ऐसे समालिए, खाने में परेजी रखे, ढिक ना करिए, फनाना करिए, कहना, क्यों? कहीं दुबारा वहां मुसिबत में आ जाए, जो गरीबी से बहार निकला है ना, उसको जादा समालना चाहिए, ताकि कोई ऐसा संकर्णा करके, फिर से गरीबी के तरफ लपकने जाए, और इसलिए, उसको मजबूती देने का समय देना चाहिए, यह समय हमने, गरीब को मजबूता कि वो फिर से वो नियो मिल्ट राथ, फिर से वापिस उस घर्थ में डूबना जाए, हम पांच लाख रुपे चलना जितना जरूरी है, उतना गल्ती से भी गरीबी के तरफ पीशे न चला जाए, उसके लिए ध्यान रखने के आवज़ सकता है, अब इसलिए, हम अनाज देते हैं, अनाज देते रहेंगे, किसी को बुरा लगे या न लगे, पचीस करोड गरीबी से बाहर निकले हैं, नियो मिडल क्लास हुए हैं, लेकिन मुझे समझ है, मैं उस दुनिया जी करके आया हूँ, उनको ज़रूरत ज्यादा है, और इसलिए, इसलिए हमारी योज़ना जारू रहे गया, आदर ये सभापती जी, देश जानता है आदर निस्वापती जी, और इसलिए मैंने गारंटी दी है, मेरी गारंटी है, गरीबों के पांच लाख रुपे तक की गिलाज की सुविधा, आगे भी मिलती रहेगी, मेरी गारंटी है, बोधी की गारंटी है, 80% डिस्काउंट से, जो दवाईया मिल रही है, जो दवाईया मिल रही है, जिसका लाब मद्यमबर गरीब को मिल रहा है, वो मिलता रहेगा, आगे नियस सभापती जी मोधीर की गरंटी है, कि किसानों को जो सम्मान निदी मिल रही है, वो सम्मान निदी चालू रहेगी, ताकि विकास की यात्रा में वो ताकत के साथ जूर जाए, आगे नियस सभापती जी, गरीबों को पक्के घर देने का मेरा अब्यान है, अगर परिवार बड़ा होता है, नया परिवार बनता है, पक्के गर देने का मेरा सारकम जारी रहेगा, नल से जल योजना, मेरा पक्का इरादा है, मेरा पक्की गरंटी है, कि नल से जल, हम नए सवचाले बनाने की जरूर पड़ीगी, मेरा पक्की गरंटी है, हम जारी रखेंगे, ये काम सारे तेजी से तलेंगे क्योंकि विकास का जो रास्ता विकास की जो दिशा हमने पकड़ी है इसको हम किसी भी हालत में जरा भी धीमी नहीं होने देना चाहते हैं हादनी सवाबती जी हमारी सरकार का तीसरा टम दूर नहीं है कुछ लोग इसे मोदी 3.0 कहते है मोदी 3.0 विक सिख भारत की नीव को मजबूत करने के लिए पूरी शक्ति लगा देते हैं आदनी सवाबती जी अगले 5 साल में भारत में डॉक्टरी की संख्या पहले के तुन्ना में अनेक गुना बढ़ी मेडिकल कॉलीजों की संख्या बढ़ेगी इस देश में इलाज बहुत सस्ता और सुलब हो जाएगा आदनी सवाबती जी अगले 5 साल में हर गरीब के घर में नल से जल का कनेक्शन होगा आदनी सवाबती जी आने वाले 5 साल में उन गरीब को पी एम आवास जो देने हैं एक भी बंचीत नहीं रहे इसका पका ख्यार दखा जाएगा अगले 5 साल सोलर पावर से बिजली बिल जीरो बिजली बिल जीरो बेज के कितने नागरीण जो को और ठीक अगर आयोजन करेंगे तो अपने घर पर बिजली बना करके बेज करके कमाही कर पाएंगे ये अगले पांच साल का कारकम है आद ये सभापती जी अगले पांच साल देश में पाइप से गेस के कनेक्शन पूरे देश में नेटर्वर्क बनाने का परपुर्ट ये खुणे आस पिल्याज जाएगा सभापती जी आने वाले पांच साल हमारी युवाज शक्ति का दम पुरी दुनिया देखेगी आप देखना आदनिय सभाबती जी हमारे युवाज स्टार्ट अप्स युवाओं के युनिकॉन इसकी संख्या लाखों में होने वाली है और इतना इने टीये टू टीये ट्री सिटी नएने स्टार्ट अप से उसकी एक नई पहचान के साथ उबरने वाला है ये मैं पांच साल का चित्र मेरे सामने देख रहा हूँ आदनिय सभाबती जी रीसर्ट फंडिंग उसकी वृद्धी का प्रभाव आप देखा पिछले साथ दसक में जीतने प्रटेंट नहीं हुए है उतने रिकॉर्ड प्रटेंट फाइल होने का दिन आने वाले पांच साल में देख रहा हूँ आदनिय सभाबती जी आज मेरे मद्धंबर के लाखो बच्चे विदेशों में पढ़ने के लिए चले जाते हैं मैं वो स्तिती लाना चाहता हूँ कि मेरे बच्चों के लाखो रुपिय बच जाएं मेरे देश के मद्धंबर के सपने पुरे हो बेस बेस उनिवर्सिटी मेरे देश में हो उच्छतम सिख्षा उनको मेरे देश में मिले और मेरे बच्चों का उनके परिवार का पैसा बचे उसलिए मैं कहें रहा हूँ अधर्णिय सभापती जी आने वाले पांच साल आप देख रहा कोई भी इंट्रेंडेस्टल खेल की कमपडिशन ऐसे नहीं होगी जुसमें भारत का जंडे हर जगा बनमत है मैं देखने वाला हूँ पांच साल खेल जगत के अंदर दुनिया में भारत के युगा की शक्ति की पैचान देन है अधर्णिय सभापती जी आने वाले पांच साल में भारत का पब्लिक ट्रांसपोर्ट पूरी तरह टांस्परम होने वाला है अगले पांच साल में गरीब और मिलकास को तेल और शांदार याता की सुविधाए बहुत आसानी से मिलने वाली है तेज मिलने वाली है पूरी ताकत से वहता होने वाली है अगले पांच साल में देश गुलेट ट्रेइन भी देखेगा और बंदे भारट ट्रेज को इस्तार भी देखेगा आधनी सभबतीजी अगले पांच साल में आत्मदीरगर भारत का भियान नई उचाई पर होगा देश हर खेत्र में आत्म देवर होता नजर आएगा आदनिये स्वभवती जी आने वाले पांच साल में मेड इनिया सेमी कंड़क्टर दुनिया में हमारी गूंज होगी इलेक्ट्रोनिक हर गूर्ट में वो चीफ होगी जिसमें किसे न किसी भारती का पसीना होगा दुनिया के इलेक्ट्रोनिक बाजार में एक नई व्यति का सामर्त आने वाले पांच साल में देश देखेगा आदनिये स्वापती आज देश लाखों करोर रुपे कर इंपोर्ट करता है अपनी उर्जा जरुतों के लिए हम ज्यादा से ज्यादा आत्मनिर भर बनने की दिशा में काम करेंगे और मुझे विश्वास है हम उर्जा जरुतों पर जो डिपेंडन्स जी है वो कम करने वे सभल होंगे इसे इतना ही नहीं आदनिये स्वापती जी ग्रीड हाइड्रोजन भ्यान हम दुनिया के बाजार को लालाइत करने की दिशाम हो आके बट रहे है कुमारा कुर्याइ अदन, उर्जा जरुतों को पूरा करने का सामर्थ रहेगा इते नौल की दुनिया में हम तेजी से आके बट रहे है हम 20% का लक्ष प्राप्ट करके हमारे लोगों को टांस्पोर्टेशन में सस्ता मिले इसकी ववस्ता होगी आधनिये सभापती जी जब मैं 20% इससे रोल की बात करता हूँ उसका सीधा लाब मेरे देश के किसानों को होने वाला है देश के हजारो करोड रुपियों का खाने का तेल हमें बार से लाना पड़ रहा है हमारे देश के किसानों पर मुझे भरोसा है और मुझे पका विज़े जो नीतियों को लेकर हम चलते हैं मेरा देश बहुत एक आत्मदेरबर पांच साल में हो जायेगा और जो पैसा बचेगा मेरे देश के किसान की जेब में जाएगा जो आज देश के बाजार में जाता है आदनिये सभावती की केमिकल की खेती की गानम हमारी दर्ति मां को बहुत उक्षान हो रहा है आने वाले पांच साल में नेचनल फार्मिंग के तरफ देश के किसानों को ले जाने में हम सफलता पुर्वग आगे बढ़ेंगे एक नया जागुरुती का काम होगा हमारी दर्थी मार्की भी स्वरक्षा होगी आधनिय सभापती जी नेचनल फार्मी बंडे से दुनिया के बाजार में भी हमारी उत्पादों की ताकत बढ़ने वाली है आधनिय सभापती जी युएन के मादम से मैंने मिलेट का भियान चलाया स्री अन्नत के राते आज हमने उसकी पहचान दी है मैं वो दिन देर दूर नहीं देखता हूँ जब की आने वाजे पांच साल में दुनिया के बाजार में सूपर फूर्ड के रुप में मेरे गाउं के छोटे छोटे किसाओं के तरह प्रतिश्णा होगी स्री अन्न दुनिया के बाजार में प्रतिश्णा होगी सूपर फूर्ड की प्रतिश्णा होगी सभाबती जी ड्रोन खेतों में एक नईस किसानों की ताकत बनकर के उखने वाला है पंदरा हजार ड्रोन दीजी का कार का मॉल नहीं हम लॉंच कुर चुके हैं यह तो शुरुवात है आगे भहुत सफलता दिपती है आदेनिये सभाबती की हम नेनो टेक्नोलोजी को अगरिकल्चर में लाने में प्रगो गब सक सफल हुए हैं हमने नेनो युया में भहुत ब आदेनिये सभाबती की सहकारी का खेत्र में हमने एक नई मिनिस्ट्री बना ही है उसके पीछे इरादा है कि सहकारीता का पुरा जना अंदोलन नई ताकत के साथ उपरे और 21 सदी की आवशक्ता को अनुसार उपरे उसको भ्यम और उसका सब्से बड़ा लाब हम दो लाग ब बीतर बीतर वो पुरा हो जाएगा चोटा किसान को भी अपनी प्यादार को रख रहेंगी जगा मिल जाएगी किसान कहीं करेगा किस भाव से बाजार में बेच नहीं बेचना है उसको जो बरबाद होने का दरता वो खतम हो जाएगा और किसान के आर्थिक ताकत बढ़ में हम बहुत बड़ी तेजी से विकास करेंगे ये भी मेरा प्रवाब इस्वास है हमने एप्पियों के जो रतना का प्रारम किया है अनुभ्यों बहुत अच्छा है पांच साल के भीतर भीतर किसानों के एक नई संक्रण की शक्ति और क्रिशी उत्पादन में वैल्यू की ता कि विश्व का ध्यान भारत की तरफ गया है और इसलिए एक बहुत बड़ा क्षेत्र टूरियम आने वाले दिनों में होने वाला है और जो सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला है आज विश्व के कई देश है जिसकी पूरी एकॉनोमी टूरियम पर निवर है भारत में भी बहुत से राज जैसे बन सकते हैं जो उनकी पूरी एकॉनोमी का सबसे बड़ा हिस्सा टूरियम होगा और वो दिन दूर रही है जिन लितियों को लेकर हम चल रहे हैं भारत एक बहुत बड़ा टूरिस डेस्टनेशन बने वाला है आदेडियस वापती दी जिसका के बाते कर रहा हैं वैसा लोगों को लगता था आउट डेटेट सोच वालों के लिए सामर्त का भाव था लेकिन मैं पूरा विस्वास से कहता हूँ आदेडिस हवापती जी आने वाले पांच बश्ट डिजीटल एकॉनामी की दुनिया में भारत का डंका बेजने वाना है भारत एक नई सक्थी है आद डिजीकल व्यवस्थाएं भारत के सामर्त को बढ़ाने वाली है विश्वा मानता है कि AI का सब से ज़्यादा उप्योग कोई करने का सामर्त के चिद्देश में होगा तो हिस्टान ये लेटेस से लेटेस टेक्नोलोजिक उप्योग मेरा देश क करेगा आदर्णी सभापती जी स्पेस की दुनिया में भारत का नाम रोशन हो रहा है हमारे वेग्यानिकों का पराकम नजर आना वाला और आने वाले पांच साल का जो कारकम है न मैं आज इसको शब्दों में बयान ही करना चाहता हूं लेकिन विश्व को अचंबित करने की दिशा में हमारे वेग्यानिक स्पेस की दुनिया में भारत को ले जाएंगे यह मेरा पक्का विश्वास है आदर्णी सभापती दीदी यह अपने आप में हमारे बेटियों के उत्कर्ष की गाथा नित करते हैं आदर्णी सभापती दी ऐसे अनेग में खेत्र हैं जिस खेत्र मैं मैं साब देख रहा हूं आने वाले पांच सर साल धारत कभी हम सुना करते हैं देश्वानिम्यूग था मुझे वो दिन धूर नहीं दिते जब पांच साल में वो मजबुत नहीं आएगी और 2047 तक पहुंत पहुंते हैं ये देश उस्वाने में उसको फिरते चीने लगागा इस विसमास के लागा है आदर्णी सभापती लिए लिए जिसी धारत ये शब्दों का ठेल नहीं है ये हमारा कमिट्मेंट है और इसके लिए हम समर्भी धाव से हमारी हर सांस उस काम के लिए है हमारी हर कोच उस काम के लिए समर्भीत है उसी एक भावना के साथ हम चले हैं चल रहे हैं चलते रहेंगे और देश आगे बढ़ता रहेगा ये मैं आपको विश्वास है आए वाली सदियां इस समनकाल का इतिहात मैं रंकित करेगी ये विश्वास मेरे मन में इसलिए हैं देश की ज बढ़लाव देखा है वो तेज गती से बढ़लाव जीवन के हर ख्षेत्र में जीवन के हर ख्षेत्र में नई उचायां नयां नई ताकत प्राप्त होने वाली हैं और हर संक्रप को सिद्धी तक पहुंचाना यह हमारी कारिशनी का हिस्सा है अधरने सभावती जी मैं फिर एक बार इस सदन में आप सबने जो विचार रखे उसके कान देश के सामने सत्य रखने का मुझे जो अवसर मिला और दंके की चोट पर सत्य रखने का अवसर मिला और सदन की पवित्रता के बीच रखने का अवसर मिला है सम्यधान की पूरी साक्ष रखने का अवसर मिला है मुझे विश्वास है कि देश जिनकी वारंटी खतम हो गई है उनकी बाते सुनने ही सकता है जिसकी गारंटी की ताकत देखी है उसकी वेजारों के भी विश्वात करते हुए अधर एक बार आधरिये सभावती जी आपका रुदै से आभार वेक्ते करता हूँ और आधरिये राश्पती जी को मेरी तरफ से उनके याख्यान के लिए आधर पुर्वग, अभिनांदर और आभार वेक्ते करते हुए तो राजी सभावत से प्रधान मंप्री नरेंदर मोदी को आप सुन रहे थे अपने 10 साल की कारिकाल का लेखा जोखावरों ने बताया और अगले 5 साल किस तरीके से रहने वाले हैं सरकार का विजन क्या रहने वाला है अगर सरकार आई तो उसका भी विजन यहां सदन में प्रधान मंप्री की तरफ से रखा गया है इस वरान तीसरी बार सरकार की हुंकार प्रधान मंप्री की तरफ से ली गए 3.0 का कारेकाल शुरू होने वाला है और विक्सद भारत के लिए 3.0 यानि की मोधी सरकार 3.0 आने वाला है जो की ज़्यादा दिन दूर नहीं है प्रधान मंठी नरेंद्र मोधी को आपने सुना राज्यसबा से तमाम बातों का जिक्र किया विपक्षपर करारा हमला भी किया और विक्सद भारत के लिए 3.0 जरूरी है इस बात का जिक्र भी प्रधान मंठी की तरफ से दिया गया है उनका कहना था कि हमारा जो 3 तीसरा कारेकाल है वो जादा दोर नहीं हैं और तीसरे कारेकाल में सरकार का क्या वजन रहने वाला है इस बात का जिक्र भी प्रधान मंत्री ने किया तमाम जो चीज़े हैं उनको भी सदन में गिनाया तो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी अगले 5 साल में बुलेट ट्रेन देश में होगी इस बात का जिक्र प्रधान मंत्री की तरफ से किया गया गरीबों के लिए सरकार घर बनाते रहीगी कोई काम नहीं रुकेगा मुफ्त में अनाज लोगों को पहुचाया जाता रहेगा ज संभोधन की जिसका जिक्र प्रधान मंत्री ने आज अपने संभोधन में किया गरीबों की ताकत को और बढ़ाएंगे सरकार आती है तो और भी काम होगा देश को विक्सित करने का काम लगातार किया जाएगा विक्सित भारत के लिए 3.0 जरूरी है और इस बीच देखे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने राज्यस नभा में कॉंग्रस सध्याक्ष खर्गे पर भी जम कर पलटवार किया तंज कस्ते हुए कहा कि खर्गे जिसे 400 सीटों का आशिरवाद मिला और उसके लिए उनका तहे दिल से शुक्रिया उन्होंने जो 400 सीट एंडिये के लिए आशिरवाद दिया तो है और मैं अरवेटी के इन आशिरवाद को आपके आशिरवाद मेरे स्वराखों पर अब आपके आशिरवाद वापिग लेना को ले सकते हैं तो है तो